पंजाब दे वेच कल पंचायती चोना दे लेई वोटा पईयां ते चोन कमिशन दी जानकारी दे मताबेक अठाट फीस दी पोलिंग पूरे पंजाब दे वेच दर्ज कीती गई है एकका दुखा कटना वानुचाड के पंजाब दे वेच चोना अमन अमान दे नाल ही नेपरे चड़ियांने वोटरां दे वेच स्वेरे ता काम मठाई रहा पर बाद वेच काफी उच्छा देखनों मिलेया काल ही वोटा दे नतीजे आ गए हन कई थाईता देर रात तक गिंटी पर किरया चाल दी रही पर जादा तर्थामा ते आठ वजे तक चोन नतीजे साफ हो गए सन ते आथ की पंजाब दियां पंचायती चोना दी सबतों बदली होई जड़ी तस्वीर है आथ की 70 फीस दी नौजवान पंच सरपंच बनेहन यानि के बज़ुर्गां दी जड़ी शमूलियत है जा बज़ुर्गां दी जित है उती फीस्ती दे करीब है ते सत्तर फीस्ती नौजवाना दे हिस्से सरपंची ते पंची आई है बीबियां दी पागीदारी दे विच भी काफी वादा होया बॉलिंग दोरां पंजाब दी वेच तिन थामा ते गोडियां चलियां टकराा भी होयाँ ते पथ्थरबाजी दे वेच कई लोक जखमी भी होये वोटा दोरां गड़बड़ियां ता अंदलियां ते तक कि शाहीदियां कटना वावा वी कुछ थामा ते वापरियां बठेंडे दे पिंड आकलिया कलां दे वेच चोणा द्रमयान आमादमी पार्टी दे जिला परदान दी गड़ी दी पान तोड कीती गई कटना दी वीडियो वाइरल होई ते डीएसपी ने तेन जना दी पचान करन दी जानकारी दती है जीरा दे पिंड बुटर रोशन शावाला दे वेच आमादमी पार्टी दे ही दो तड़यां दी तकरार होई जिदे वेच एक बजुर्ग जखमी हो गया बर्नाडा दे महल कला दे पिंडा दे वेच पंचायती चोणा अमन अमान दे नालने प्रेचडियां पर पिंड कर्मगर दे वेच पंची दे उमीदवारती हमला होया जेडा हासपताल दे वेच जेरे इलाज है मोगगा दे पिंड मलियाँ वाना ते मसीतां देविच हाकम तेर देविदायकां दा लोका ने किराओ कीता बागा पुराणा दे पिंड कोटला मेहर सिंग देविच पोलिंग खतम होण तो बाद गोडियां चलियां दो जणि जखमी होगे एक नूलू दे आना रेफर कीता गया। आज स्वेरे 8 वजे तो एथे वोटिंग चल रही है, 4 वजे तक वोटना पैन गया। एक दूजे ते इटना रोडे चलाये ते कई जानया दियां दस्तारा विला थके या। नमाशेर दे पेंड बलाकीपुर दे वेच वोटना कट्टे जान दे मामले ते हंगा माहोया। वोटिंग दोरान कल दो मुलाजमा दी वी जान चली गई है, ड्यूटी ते तैनात एक अधे अपक अमरिंदर सिंग। वोटना तो पहला वाली रात नूँ जिदो पोलिंग बूथ ते अपने कमरे चे राम कर रहे सान ताउना दी शक्की हलात वेच जान चलेगी, यसे तरह बरनाड दे वेच पंचायती चोन ड्यूटी ते तनात एक पोलिस मुलाजम दी जान चलेगी, पचान सीनिर कॉंस्टे जिस्तो बाद इस पंड दी चोन मुल्त भी कर दती गई है, तो कल शाम नूँ ही चोन ती जे और तो बाद पंजाब दे वेच पूरी रात जशन दा महौल रहा, यानिके जे तू उमीदवार आपो अपने समर्थ का दी नाल खुशी मनाओं दे देखी गे, जाधा तर पंड सब्तो पहलाँ गुरुकार मथा टेक़्या गया, तो कि जेडे पंड दे वेचे सरब समतीनार पंचयता बढ़िया सन, वी पूरी पंचयत ने गुरुकार जाके मथा टेक्या अरदासा कीतिया, तो पंड दे विकास दे लई वादे कीते, ऐद की वोटानू लेके पंजाबि दे विचेनना का उत्शास ही के वडेरी उमर दे लोग भी पिछे नहीं रहे, पेंड मिया दे विचे 113 साल, पेंड गिदर विचे 106 साल, ते पूला दे विचे 101 साला दे बज़ुर्गा ने भी वोटा पाईया, ते इस दरम्यान जेडे पेंडा दे लोग पंचायती चोना च स्टार्ट है, यानि के वोटना पैरियाने, जे होन असी कोई फैसला सुनाओंदे यां, चोना रोक देंदे यां, ता पूरे पंजाब दे विचे कडमा समाच जुगा, हफ़डा दफडी माच जाओगी, हाला के सुप्रीम कोर्ट ने कहा के असी एस पटीशन नू, असी एन नवंबर नू पैन गिया, ते नतीजे ते नवंबर नू आउन गे, पार्ती किसान यूनियन एक ता उगराहा ने पंजाब दे विचे चोने दी मुकम्मल ख्रीद शुरू ना होन दे रोस दे विचे, कल तो सारे टोल प्लाजे नू परची मुक्त करवान दा एलान किता है, उगराहा जथे बंदी दे परदा आन जुगिंदर सिंग उगराहा ने दसे आ के 17 अक्तूबर तो सुबे दे सारे टोल प्लाजे फ्री कारदते जानगे, उस्तो बाद 18 अक्तूबर नू सुबे विच आम आदमी पार्टी दे विदायकां संसंद मेंबरां ते मंत्रियां तो आपने खिलाफ बे बुनियाद दोश लॉन वाले अकाली लीडर विर्शा सिंग वल्टोहा नू काल पांज जथेदार साहिबाना ने अकाली दाल विचों 10 साल ले कड़न दा होकम जारी कार देता, जिस तो बाद विर्शा सिंग वल्टोहा ने अकाली दाल दी मुडली या एलाने गे सुगवीर सिंग बादल की 13 नवंबर नू होनवाली जिमनी चोन दे विच गिदड़ बाहे तो चोन लड़न गे जा फिर नहीं एवी पता लगया के श्रोमरी काली दल्दे पर दान सुगवीर सिंग बादल ते विरूदी तड़े दी आगवां खिलाफ काल त सब दी जत्यदार गेंडरगवीर सिंग समेत सारे जत्यदार साहिबाना ने कीता उन्हा क्या के एसमन दी किसे भी बारी ताकता कोई परबाब नहीं है जहे दोश बे बने आधान एसमन दी जल्दी ही सिख विदवाना दी बैठक सद के राय लई जाओगी जिस्तों बाद प अंज सिंग साहिबान दे वल्लों श्रोम्नी कमेडी दे मेंबर हर देव सिंग रोगला नों वीडेरा सरसा दे बलातकारी ते कातल साध ते ओसवलों कीते जा रहे कारजान दी परशंसा करन दे दोशे एट ता आर्मेक तन खाल आई गया रोगला नों 11 दिन आपने नगर दे एक पड़ा दे विच वी नवंबर नों वोटा पैण गिया चार खंड दे विच 13 वी नवंबर नों वोटा पैण गिया ते सारे किते 23 नवंबर नों नतीजे आँगे जम्मु कुश्मीर नूँ विशेश राजदा दर्जा देनवाडी सम्दा अंधीतारा 370-2019 विच रध हों तो बाद पहली वरी हों या विदा अनसबाद चोना विच जितन तो बाद उमर अब्दुल्ला आज मुख मंत्री वजों हाल फलेंगे यानि के जम्मु कुश्मीर जने प्रे ट्रट जाएगा उपराजपाल मनोज सिनहा स्वेरे साड़े ग्याना वजे सारी कैबनिट नू आओदे दा हाल फद वाउनगे जो हर्याना दी गाल कर लए ता हर्याना दे नवे मुख मंत्री नायब सिंग सैनी दा सौंच उक्समागम कल 17 अक्तूबर नू होवे दोकदाल दे परदान अभे 14 अनू वी सद्धा पतर पेज्जा गया है एस सौंच उक्समागम वेच छे सुवयान दे मुख मंत्री ते उप मुख मंत्री वी शामिल होंगे पार दे परदान मंत्री नरेंदर मोदी समेत केंदरी ग्रह मंत्री अमित शाह अते बीजे पी दे तकरीबन सारे वड़े लीडर एस सौंच उक्समागम दे वेच पहुंच रहे ने पंजाब दे C.A.E. स्टाफ खरड दे वेच मरहूम पंजाबी गायक शुबदिप सिंग सिद्धू मूस से वाले दे कतल दे मास्टर माइंड गैंक्स्टर लॉरेंस विश्णोई दी इंट सुनवाई हुई इस दोरान पंजाब सिरकार वल्लों अदाल्त विच जवाब देता गया के इंटरव्यू लेई जिमिदार अधिकारियां खिलाफ 10 दिना दिवेच कारवाई कीती जावेगी इस तो पिछली सुनवाईच सिरकार ने अदाल्त नों दसया सी के चार जिमिवा सुनवाई करेगी यानि के लॉर्ण्स विश्णोई इंटरव्यू मामले दे वेच साइटी जाँच मुकम्मल हो चुकी है रिपोर्ट सरकार दे कोल जमा करवादती गई है तो पंजाब सरकार ने वी अदालत दे वेच दोशियदकारियां खिलाफ 10 दना च कारवाई करन दा प्रोशादता है जाहिर तौरते मरहूम सिद्धू दे माप्यां दे लेई ए वड़ी राहत वाली खबर है हालांके खबरां पड़े जान तक सिद्धू दे पिता बलकौर सिंग दा कोई प्रतिकर्म सामने नहीं आया सी मरहूम हरदीप सिंग निजर मामले ते पार तते कैने कैनेडा दी पुल्स यानि के RCMP ने कैनेडा दी तर्तिते हिंसाले जिम्मेवार विदेशी दखल अंदाजी दी वद जांच दे लेई आम लोकां तो भी सहयोग मंगया है रायल कैनेडियन माउंटेड पुलिस ने खास तोरते सिख पाईचारे नोँ अपील कीती है कि जिनना लोकां दी कोड कैनेडा दी तर्तिते हिंसक कारवाईयां दे लेई जिम्मेवार विदेशी दखल अंदाजी समंदी कोई वी जानकारी है ओ अपने ब्यान दर्ज अपील RCMP दे मुखी माइक दोहेम ने खोद कीती है इस्तो पहला RCMP ने प्रेस कॉन्फरेंस करके कैनेडा दे विच दखने शेई पाईचारे नाल्स बंदेत कुछ कतला फिरोतियां ते अपरादी कारवाईयां दा संबंध पार्ती कूटनीत का नाल जोड़ देयां खुलास उस्तो बाद कैनेडा दे परदानमंत्री जस्तिन टूडो ने राज्तानी ओटवा दे विच प्रेस कॉन्फरेंस करके इल्जाम लाया सी के असी पारत नू अपने इल्जामा दे सबूत वी सौंप देते ने पर पारत सरकार जांच दे विच सहयोग नहीं कर रही उस्तो बा आपो अपने मुल्क चों कडण दा हुकम जारी कार देता इदर कांग्रस पार्टी ने परदानमंत्री नरेंदर मोधी नू अपील कीती है कि पारत कैनेडा मसले ते विरोधी तिरानू पर उसे विच ले आ जावे कांग्रस दे सीनियर लीडर जाराम रमेश ने इस करन दे हुकम दिते ने मुखमंदरी ने सुबे विच चाल रहे मेडिकल कॉल जान दे निर्मान कार जान दे लेई मिटिंग सदी सी जिस विच सीम ने ए आदेश जारी कीते ने एना मेडिकल कॉल जान दे हस्पताला दा मकसद सुबे नू देश पारद विच मेडिकल सिख्य दा तुराबन ओना है सीम ने कहा कि मेडिकल कॉल जांदी उसारी दा काम समा बाद दे टांगनार मुकमल किता जावे तां जो लोका नू सस्तियां दरांते वधिया सेथ सहूलता मिल सकन सीम मानने दावा किता कि सूबे कोड विश्य पदरी डॉक्टर पैदा करन दी शानदार दिरासत है इस दिनाली सीम पगवंतमान ने 13,400 किलोमेटर लिंक सड़का बणा उनदीवी मन्जूरी दे दती है जिसलेई 2,466,89 लखर पैए मन्जूर कीते गए ने करवा चौत दा वर्त रखन वालियां बीबियां दे लेई एक चटके वाली खबर है कि एद की GST सके ते इसले GST विपाग पंजाब दे वित्त कमिशनर क्रिशन कुमार खोद कई थामाते बिलांदी चेकिंग करन लेई पहुंचे सा न जिसदा विपाग नू काफी फायदावी होया सी ते एद की वी बीबियां दे लेई सबतो एकसाइटमेंट वाले ते हार करवा चौत म इमा ए निगरानी रखन गियां के बीबियां वलो किती जान दी खरीदारी जां फिर ब्यूटी पार्लरां ते जान ते उना नू अदाएगी करन ते बिल कट्या जार है जां फिर नहीं एस तो इलावा खान पींडे खर्चे कपडे ते पांड्यां दी खरीदारी ते वी GST विपाग दी नजर रहेगी सो करवा 14 वर्त रखन वालियां बीबियां आपना ते आनी रखन मकान मालका अते किरायदारा दे एक मसले नू लेके पंजाब हर्याना हाई कोट ने एहम टिपनी कीती है कि मालक किरायदार नू जायदाद खाली करवाउन ले कोई भी कारन दे सक जदों वी मालक चावे अपने किरायदार नू बिना किसे कारन तों जा फिर कोई भी कारन दे के अपना कारजा किसे वी तरह धी जायदाद खाली करवाउन लेका सक दा है जे जायदार्द मालक एधावा करदा है कि उसनो अपने कारोबार नो वदा उली करायदार दे अहाथ दी लोड है ता उसनी लोड नो असल मन्या जाना चाहिदा है हाई कोट ने एस दलील नू रद कर देता कि मकान मालक एक अमीर परवार नर्स बंद राखदा है ते उस दी दुकान विच कारोबार शुरू करन दी लोड कालप ने कै ता हाई कोट ने किहा कि जो मालक है उस दी पहला गल मननी जावेगी आज पहले सिक राजदे पहले बादशा बाबा बंदा सिंग बहादर जीदा 300 चरंजावां जनम दिवस है महान शासक अते बहादर योदे बाबा बंदा सिंग बहादर ने जिमिदारी प्रथानू खतम करके काश्टकारानू मालकाना हक देन बारगे कई विलखन फैसले अपने राज दे वेच लगू कीते सन बाबा बंदा सिंग बहादर ने गुरू साहिबाना दे नाते नानक शाही सिक के चलाए सन यानि के ओस राज दे वेच करंसी गुरू साहबाना दे नाम दी चलेया करदी सी, सिख राज दे वेच किसे नार कोई पेदपाव नहीं सी, हर किसे नार इको जिहाँ वर्ताओ कीता जादा सी, ते जमीना वाउन वाल्यानों जमीना दे माल की हक दे के बाबा बंदा सिंग बहा कीती उस बड़ी जित तो बाद बाबा बंदा सिंग बहादर ने एक तो बाद एक कई जंगा जितियां ते मुगला दा पंजाब चो स्वाया कर दता सी महान सिख योदे ते महान सिख बादशा बाबा बंदा सिंग बहादर जी दे जनम दिवस्तिय सी सबनु बदाईयां दन द